जय श्री कृष्णा दोस्तों, हमारे B S Sharma Bhardwaj channel में आप सभी दोस्तों का स्वागत है। दोस्तों, होलिका दहन 17 मार्च गुरुवार का पड़ रहा है। दिन से पूर्णमासी तिथि शुरू हो जाएगी, इसलिए होलिका दहन का जो पर्व है गुरुवार के दिन मनाया जाएगा। दोस्तों 17 मार्च को ध्रुव योग भी पड़ रहा है, पंचमहाग्रही योग भी बन रहा है, पूर्णमासी तिथि और गुरुवार का दिन है। दोस्तों, इस दिन जो है, अगर होलिका दहन के दिन ये उपाय किए जाएं तो सभी प्रकार की परेशानियों का अंत हो जाता है और हर प्रकार की मनोकामना पूरी हो जाती है। दोस्तों, होलिका दहन की पवित्र अग्नि में सभी प्रकार की परेशानियां, रोग, व्याधि नाश करने की क्षमता होती है। इस दिन यदि हम कोई भी उपाय श्रद्धा के साथ करते हैं तो हमारी सारी मनोकामनाएं पूरी हो जाती हैं। होलिका दहन के दिन किए गए उपाय जीवन की सभी समस्याओं को दूर कर देते हैं। दोस्तों, उन्हीं उपायों की हम जानकारी दे रहे हैं, परंतु उसे जानने से पहले जो भी दोस्त हमारे चैनल को पहली बार देख रहे हैं, जिन्होंने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब करें, बगल में घंटी का बटन दबा करके ऑल पे क्लिक कर दें, जिससे हमारी वीडियो का प्रति अपडेट सबसे पहले आप तक पहुंच सके। दोस्तों, होलिका दहन के दिन सबसे पहला अगर घर के अंदर नकारात्मक ऊर्जा है, घर के अंदर वास्तु दोष है, तो होलिका की अग्नि की तीन, पांच या सात परिक्रमा जरूर करें। और होली की अग्नि की परिक्रमा करने के बाद में उसका धुआं जो है घर के अंदर जाना चाहिए। इससे नकारात्मक ऊर्जा जो है वो शांत होती है। अगर होलिका की अग्नि में आप कपूर लोहबान डाल देते ही और उसका धुआं घर में आप घुमाते ही तो धन की समस्या खत्म हो जाती है और बीमारियों से निजात मिलती है। दोस्तों, अगर घर के अंदर आर्थिक तंगी चल रही है, धन की बरकत नहीं है, व्यापार नौकरी में लाभ नहीं हो रहा, तो उस दिन जो है होलिका दहन के बाद घर में पूजा स्थल पर पानी वाला नारियल चढ़ाना चाहिए और एक घी का दीपक जलाना चाहिए। इसके बाद में उस पानी वाले नारियल को जो है माता लक्ष्मी का ध्यान करते हुए होलिका को अर्पित कर दें। दोस्तों, ये करने से जो है घर में फिर घी का दीपक जलाने से माता लक्ष्मी की कृपा प्राप्त हो जाती है। दोस्तों, अगर शत्रुओं से आप परेशान हैं, शत्रु आपको परेशान करते हैं, तो होलिका दहन के दिन नरसिंह भगवान की पूजा करनी चाहिए। उनकी फोटो ला करके लगाएं। इससे जो है शत्रुओं पर विजय प्राप्त होती है और शत्रु पराजित होते हैं।
दोस्तों, धन से संबंधित अगर जो है आपके घर में व्यापार में वृद्धि नहीं हो रही है तो होलिका की राख को जो है लाल कपड़े में बाँध करके आप अपनी तिजोरी में रखें, व्यापार स्थल में रखें तो धन की बरकत होती है। होलिका की रात जो है घर में सरसों के तेल का चौमुखी दीपक घर के मुख्य द्वार पर ज़रूर जलाना चाहिए। दोस्तों, अगर व्यापार में, नौकरी में परेशानी आ रही है तो इक्कीस गोमती चक्र लेकर के होलिका दहन की रात शिवलिंग पर चढ़ा दें, फिर उन्हें दूसरे दिन उठा करके अपनी तिजोरी और गले में रख लें तो धन की बरकत शुरू हो जाती है, व्यापार नौकरी की परेशानी दूर हो जाती है। दोस्तों, अगर जो है किसी की शादी विवाह में रुकावट आ रही है, संतान प्राप्ति में आ रही है, पुत्र प्राप्ति में आ रही है, कोख बंधन है, नजर दोष है, टोना टोटका है, उसके लिए एक सूखे नारियल को सात बार मोली लपेट करके अपने सिर से सात बार घुमा करके होलिका की अग्नि में डाल देना चाहिए। इससे सभी प्रकार की रुकावट दूर हो जाती है। दोस्तों, अगर पुत्र प्राप्ति की इच्छा है, पुत्र संतान प्राप्ति में रुकावट आ रही है तो उसके लिए आपको करना यह है कि दो फूलदार लौंग लेनी है। उन लौंगों को जो है आप घी में डुबो कर के रख दें, सुबह डुबो के रख दें और शाम के समय एक पान का पत्ता लें, उसके ऊपर स्वास्तिक बना करके एक बतासा रखें, उन दोनों लोगों को उसके ऊपर रख करके अपनी मनोकामना बोलते हुए होलिका माता को प्रणाम करके होलिका माता को अर्पित कर दें। ऐसा करने से आपकी मनोकामना पुत्र संतान प्राप्ति की अवश्य पूरी होगी। दोस्तों, होलिका दहन के दिन आप इस उपाय को जरूर करें और इसके साथ में अगर आप पुत्र प्राप्ति की प्रबल इच्छा है तो उसे जो है स्त्री को चाहिए कि होलिका की राख को लेकर के लाल कपड़े में बांधकर या चांदी के ताबीज में भर करके अपने गले में डाल लेना चाहिए या अपने पास रख लेना चाहिए। इससे पुत्र संतान प्राप्ति की इच्छा पूरी हो जाती है। अगर कोई बीमार रहता है तो होलिका की राख को लेकर के रख लें और उसमें से नित्य प्रति उसको टीका लगाएं तो कुछ ही दिनों में जो है उसकी बीमारी दूर हो जाती है। दोस्तों, होलिका की रात करने वाले ये हमने अचूक उपाय बताए। अगर आपको हमारी जानकारी अच्छी लगी हो, वीडियो को लाइक और लाइक और शेयर जरूर करें।